Hello there, this is Casey and I welcome you to Physics Gyaan Mukesh Nayak channel. Roz Rapid Revision की सीरीज में आपका स्वागत है, एपिसोड 4। और आज देखने वाले हैं बच्चों डबल फर्टिलाइजेशन के बारे में क्विक थ्रू, ठीक है। फास्ट भागेंगे, जल्दी से हो जाएगा और बेस्ट तरीके से कॉन्सेप्ट को समझ लेंगे, ठीक है। तो डबल फर्टिलाइजेशन में सबसे पहले आप लोग को ये याद रखना है, एंजियोस्पर्म का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है बच्चों, ठीक है। एंजियोस्पर्म का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है, ये डबल फर्टिलाइजेशन कर सकते हैं। तो जर्नी की शुरुआत कहाँ से होती है बच्चों? सिंपल सी मान लेते हैं ये हमारा एक आ, मतलब ऐसा बोलेंगे गाइनोइशियम है, ठीक है। ये हमारा गाइनोइशियम है बच्चों, ठीक है, हमारा प्यारा सा गाइनोइशियम। एकदम ऐसा डायग्रामेटिक बना रहा हूँ, ठीक है, एकदम एग्जैक्ट डायग्राम नहीं बनाऊंगा बच्चों। अब ये है गाइनोइशियम। गाइनोइशियम में बच्चों ये है हमारा स्टिग्मा। क्या है? स्टिग्मा। स्टिग्मा के बाद ये क्या है, लंबी ट्यूब क्या है भाई, स्टाइल में रहने का है ना, स्टाइल। और ये जो स्वोलन पार्ट है वो है बच्चों ओवरी, ये है मेन अड्डा, ठीक है, यहाँ पे सब रिएक्शन होने वाली है, ठीक है। अब यहाँ क्या होता है बच्चों, देखो अंदर क्या है, ऐसे ओव्यूल है, ठीक है। ये मैं ओव्यूल बना देता हूँ, एग्जैक्ट नहीं बना रहा हूँ क्योंकि जब हम लोग और डिटेल में देखेंगे डायग्राम को तब देखेंगे उसको। ये ओव्यूल्स है, क्या है बच्चों, ओव्यूल, ये है ओव्यूल्स। अब हमारा पोलन ग्रेन आएगा, मान लो कहीं से बेचारा उड़ता उड़ता आ रहा है, ठीक है, उड़ता ही फिरूं इन हवाओं में कहीं। देखो उड़ता उड़ता कोरोना वायरस नहीं है भाई, ये आके यहाँ पे लैंड करेगा बच्चों, ठीक है। लैंड करने के बाद बोलेगा भाई लैंड कराओ, है ना, मैं पागल हूँ जो इसमें आया, <laughs> ऐसा तो नहीं होगा, है कि नहीं भाई। लैंड हो गया पोलन ग्रेन, इतना बड़ा नहीं होता है, छोटू सा ही होता है। अब ये क्या करेगा, यहाँ से शुगरी लिक्विड्स एब्जॉर्ब करेगा बच्चों। शुगरी लिक्विड्स में ग्रीन नॉर्मल ग्रीन मार्कर से बना देता हूँ, ठीक है। ये देखो, ये यहाँ पे ऐसे शुगरी लिक्विड एब्जॉर्ब करेगा, पोलन ग्रेन ऐसे फूल जाएगा बच्चों, सूज जाएगा। सूजने से उसके जर्म पोर से वो क्या करेगा, पोलन ट्यूब को रिलीज कर देगा, ठीक है। यहां तक तो शायद आपको पता चल गया। अब देखो एक मार्कर से मैं बताऊंगा अलग कलर के कि चलो ठीक है, कौन सा, ये पर्पल ले लेते हैं। अब क्या करा इसने बच्चों, यहां से ये ऐसी पोलन ट्यूब रिलीज कर दी। अब ये पोलन ट्यूब भाग रही है, भाग रही है, भाग रही है, और कहाँ जाएगी भाई, कहाँ जाएगी ये, कहाँ जाएगी? इसके अंदर बच्चों दो मेल गैमेट्स है, येलो कलर से शायद आपको बहुत छोटा है दिखेगा नहीं, लेकिन जब मैं थोड़ा जूम करूंगा तब दिख जाएगा आपको। जूम मतलब ऐसे जब आपको दिखाऊंगा मैं दूसरा डायग्राम बना के। और यहाँ पे होता है भाई ट्यूब न्यूक्लियस। ये जो है, ये जो मैंने बनाया, ये जो मैंने बनाया बच्चों, ये है पोलन ट्यूब। क्या है? Pollen tube. अब डबल फर्टिलाइजेशन इसको क्यों देख बोलते हैं, ये अभी देखो बच्चों। अब ये हमने पिछले बार देखा था कि ये भाई ओव्यूल होता है, है ना।
देखो ये क्या है भाई, ओव्यूल है। अब मैं पूरा डायग्राम तो नहीं ड्रॉ करूंगा ओव्यूल का। और यहां से हमारी पोलन ट्यूब आ रही है बच्चा, ठीक है। देखो ये पोलन ट्यूब एंटर यहां से करेगी, ये दिख रहा होगा आपको, ये नीली कलर की मैंने पोलन ट्यूब बनाई है बच्चों, ठीक है। और थोड़ा मोटा होना चाहिए था मारकर, एक ही दम में बन जाती, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा इसको। देखो बच्चों ये ऊपर से कहीं तो भी पोलन ग्रेन आ रही है, वो वहां से देखा था ना अपन ने, स्टिग्मा से पोलन ग्रेन आ रही है। अब यहाँ पे जो मैंने येलो कलर की चीज बताई बच्चों, ये है ट्यूब न्यूक्लियस। और मान लेते केसरिया तेरा मेल गैमेट, देखो दिख रहा है ना, केसरिया कलर का मेल गैमेट है, है कि नहीं। तो अब यहाँ मैंने मेल गैमेट बना दिया और अंदर वाली तो चीज ही भूल गए। अंदर क्या बनाना है भाई, ये हमारा एम्ब्रियो सैक है। एम्ब्रियो सैक के अंदर क्या रहते हैं भाई, ये देखो ये तीन एंटीपोडल सेल्स, ठीक है, दिख रहा है ना, एंटीपोडल सेल्स। ये हमारा पोलर न्यूक्लिया है, ये हमारे एग, और ये बाजू में उनके साइनर्गिड्स या फिर सिनर्जिड्स। अब क्या होता है, जैसे ये पोलन ट्यूब यहां एंटर करेगी, सिंपल ये दो मेल गैमेट्स इधर पे चले जाएंगे बच्चों, ठीक है, अपने एम्ब्रियो सैक में चले जाएंगे। तो one male gamete, one male gamete क्या होगा, फ्यूज करेगा एग के साथ। किसके साथ फ्यूज करेगा बच्चों, एग के साथ, और बनाएगा ये जाइगोट। क्या बनाएगा, जाइगोट बनाएगा। और सेकेंड मेल गैमेट, देखो फर्स्ट लिखता हूं मैं यहां, सेकेंड मेल गैमेट प्लस ये किसके साथ फ्यूज करेगा बच्चों, सेकेंडरी, सेकेंडरी न्यूक्लियस, और ये दोनों फ्यूज होके बनाएंगे प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। क्या, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। और आगे चल के यही प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनता है, किसमें कन्वर्ट होता है, ये कन्वर्ट होता है एंडोस्पर्म में। और यहां पे दो बार फर्टिलाइजेशन हो रहा है बच्चों, इसीलिए इसको बोला जाता है डबल फर्टिलाइजेशन, जिसमें पहले वाले फर्टिलाइजेशन को हम बोलते हैं सिनगैमी। क्या बोलते हैं बच्चों, सिनगैमी, ओके, इसको बोलते हैं सिनगैमी। और दूसरे वाले फर्टिलाइजेशन को ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं, ट्रिपल फ्यूजन, ठीक है, याद रखना है आपको। अब कुछ को इंपॉर्टेंट चीज मैं बता देता हूं। तो सबसे पहले याद रखो, वापस से मैं बोलूंगा, फर्स्ट मेल गैमेट जब रहता है, देखो तो जाइगोट होता है, जाइगोट जो है हमारा ये होता है डिप्लॉइड। कैसा होता है जाइगोट बच्चों, डिप्लॉइड। आ, जो पोलार न्यूक्लियस या सेकेंडरी न्यूक्लियस होगा ये होता है डिप्लॉइड। ये कैसा होता है बच्चों, डिप्लॉइड। प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस होगा, ये होगा ट्रिप्लॉइड। ये आप लोग को बहुत अच्छे से याद रखना है। और अगर ये Rapid Revision बहुत अच्छे से समझ गया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।